Q2 नुम्र 12 है आवारे पास I that is 0 to pi x divided by 1 plus sin x dx तो वही हमाई इसके property अप्लाई कर सिथे हैं जो हमारी सबसे इंपोर्टी है हमारी सबसे इंपोर्टी है 0 to a f x dx किसके को होता है 0 to a f of a minus x dx तो इसके जब हम property अप्लाई करते हैं तो यह किसमे करते हैं 0 to pi pi minus x divided by 1 plus sin pi minus x 0 to pi pi minus x divided by 1 pi minus x pi minus x second quadrant sin positive or no change तो यह 1 plus sin x ही हो जाए है इसके तो माल लिया add कर जिया 1 and add in 1 add in 2 1 कोब 2 को add कर जिया तो i लो i कितना अलगा 2 i 0 to pi pi एंग में गठाकर रेते x divided by 1 plus sin x और pi minus x divided by 1 plus sin x 0 to pi 1 plus sin x x plus pi minus x तो यह इसके तो कैंसर होगा 2 i that is pi ने तो कौंसर ने उसको में बाहर विक गया 1 divided by 1 plus sin x 0 to pi यहाँ पर फोलिया हम हम क्या करते हैं pi 0 to pi 1 divided by 1 plus sin x rationalize करते हैं 1 minus sin x और लिए भी 1 minus sin x दन इत बिकांस pi ने पर साफे चला हो है 1 minus sin x divided by a plus b a minus b 1 minus sin x 0 to pi यह सही करते हैं तो i becomes pi divided by 2 और यहाँ गयाई 0 to pi it is 1 minus sin x divided by 1 minus sin square x यह जाएगा cos square x that is pi by 2 0 to pi 1 divided by cos square secant square x minus sin by cos to tangent हो गया और एक जो cos बचा हो secant हो गया यह लिए मिल जाएगा हुए secant x tangent x क्या कि हमने अलग लग कर दिया इसके जिवाट में अलग कर दिया 1 by cos square sine by cos square sine by cos tangent और एक cos उपन जाएगे secant यह बन गया हमने अलगे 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 हम करेंगे i that is pi divided by 2 secant scale का tangent x और secant x tangent x का secant x over the limit 0 to pi i that is pi divided by 2 tangent pi minus secant pi minus tangent 0 minus secant 0 i that is pi divided by 2 tangent pi tangent pi हमारे पास देखो sin pi हमारा 0 होता है तो tangent होता है side by cos तो यह भी 0 होगया minus cos pi minus 1 होता है यह second pi है तो इस क्रासिक मोकल भी minus 1 ही बनेगा तो minus और minus plus 1 होगे अगे चलते हैं माइनस 10 गें 0, 0 को 0, 1 होता है तो यह यह भी 1 हो जाएगा साथ में माइनस है तो I that is पाई ग्राट बाई 2 यहां से 1 और यहां से कहीं माइनस माइनस प्लस 1 हो गया पाई बाई 2 इंटू 2 तो कितना आगा पाई तो यह इसका अंसर आजी यह था हमाड़े पास कोश्चन कंबर 12 नेक्स नेक्स कोश्चन नुबर 13 देखते हैं कोश्चन नुबर 13 है हमाड़े पास माइनस 5 बाई 2, 2, 5 बाई 2 साइड एक्स इस पाउर 7 अब आप देखें माइनस A to A किलिए फिर वरी अनुबरी उसकरेंगे माइनस A to A FxDx कितना होता है यह ट्वाइस और जाता है 0 to A FxDx अगर Fx इवन फंक्चन है और यह 0 जाता है अगर Fx और फंक्चन है इवन फंक्चन कोश्चन होता है F of minus X Fx के एकड़ एकोश्च इवन फंक्चन होता है F of minus X Fx के एकोश्च और फंक्चन होता है F of minus X minus Fx के एकोश्च अब यहां से देखते हैं हमारा Fx कितना है Fx है Sine X इस फोर 7 तो F of minus X कितना होगा इसको जग देगे Sine X इस फोर 7 तो इए sin of minus x और its power 7 तो इए sin minus x हो गया ये minus left आजयेखा इसमेंसे तो minus sin x हो गया अब इसकी power तो 7 है 7 power odd है तो इए minus sin x की power 7 है ग्याटगा इह हमारा fx था तो इए minus fx हो गया तो function कैसा हो गया हमारे पास odd function हो गया odd function ओते है ते integral क्या आता है जीरो तो इसका अंसर रहों क्या जाएगा जीरो तो बिल्कुल इजी कोशन था हमारे पास जस्टने चेक करना था कि यह ओड फॉंक्शन है यह इवन फॉंक्शन है और एक इंपोर्डन बात इस तरह कही कोशन वन मांच के लिए एक्जाम में हर साल आते हैं एक नंबर के पॉंक्शन है इसमें दिया हुए है जीरो तो पाई कोसेक्स इट्स पाउवर फाइर अब जीरो तो पाई है हमारे पास यह देखना पड़ेगा हमें तो हम क्या करते हैं प्रोपोटी अफ्राइस कंते है यही वाले देखते है क्या में। जीरो तु योदू पाई कोस्ट तुपाई माइनुस पावर फाइवर फाइए बैन इसीरो तुट तुपाई टूपाई टूपाई माइनुस एक्स फोर्ट कोड़न अफर स्कूल तु कोलुढई थी कोस् तो यह को सेक्षी हो गया तो इसंदों को कोई फरक नी पड़ा है यह प्रोपर्टी अप्राइ करने से कोई फरक नी पड़ा हमादे पास तो वारा मास एक प्रोपर्टी हो थी कि 0 to 2a fx dx यह जाते है twice 0 to a fx dx if f of 2a minus x that is equal to fx और यह उता है 0 if f of 2a minus x that is equal to minus fx अब आप देखे जब हम आपने प्रोपर्टी अप्लाइ की तो 2pi minus x यही तो बना यही आ लिए fx ही आ लिए जो fx हा हमारा वही बन गया तो कोई चैंज नी नी है यही कि f of 2pi minus x और f of x इकोर है तम क्या कर देगे इसको twice करके 0 से लेके pi टे कर देगे यह हो जाएगा cos x it's power 5 इसको में ने 2 नहीं अब फिर यह प्रोपर्टी अप्लाइ जी अगें अप्लाइ जी तो यह बन जाएगा 0 to pi cos pi minus x power 5 हम पूरे पर दे लेते हैं अब यह दिखे क्या हम देगा second quarter negative no change minus cos x it's power 5 bx 0 to pi 2 भी चलाओ गाएगा then i becomes minus 2 क्योंकि minus 8 power है तो minus 1 आगा और यह 0 से pi cos x it's power 5 bx अब आप second और third को ध्यान से देखें हमने क्या किया adding equation number 2 add 3 2 core 3 को add कर दिया तो यह 2 आई हो गया लेकिन यह तो दुछरे के negative है तो यह 0 हो जाएगा इसका मतलब i repeat हो जाएगा 0 हो जाएगा तो यह इसका आद से लाएगा एक पर फिर repeat करते हैं जब हमने property apply की तो वही हो गया इसका मतलब f of 2a minus x fx के इक को रहा 2a वार रुपाई था तो हम इसको क्या ली सकते हैं 0 से a लिखते उसका double कर सकते हैं तो वह हमने कर दिया है क्या हो प्या है और फिर यह property apply की यह property apply करने के बाद यह बढ़िया है आप इसको में को ऐसे रिकर सकते हो यह जो value वह आईगी तो है i इस पार्ट की जगा पर अगर आप i लिखते हो तो यह i is equal to minus i हो जाएगा यह इदर चला जाएगा 2i is equal to 0 हो जाएगा और i is equal to 0 है ऐसे भी कर सकते हैं और generally हम जो हर question में करते आ रहे हैं उस तरह से भी कर सकते हैं कि 2 को 3 को हमने add कर दिया 2 को 3 को 2 i is equal to 0 i is equal to 0 इस तरीके से भी हम इसको score कर सकते हैं तो यह था हमारा question number 14 next question number 15 देखते हैं question number 15 देखते हैं 0 to pi divided by 2 sin x minus cos x divided by 1 plus sin x cos x तो यह हम आरे पास question number 15 क्या करते हैं प्रोपर्टी अपना ही कर देते हैं हम इसको प्रोपर्टी अपना ही कर देते हैं यह हो जाएकर 0 to pi divided by 2 sin pi by 2 minus x minus cos pi by 2 minus x divide by 1 1 plus sin pi by 2 minus x cos pi by 2 minus x then it becomes 0 to pi divided by 2 यह हो जाएगा cos x sin pi by 2 minus x और cos का बन जाएगा sin 1 plus sin का cos हो गया तो यह cos x हो गया और cos का यह sin x हो गया अब आप जानसे देखें denominator सो सेम है cos x minus sin x divide by 1 plus sin x cos x 0 to pi divided by 2 अब क्या कर देते है 1 and 2 1 for 2 को आप कर दिया आई और i2 आई और i2 80 integral के इंदर 0 to pi divided by 2 यह sin x minus cos x divided by 1 plus sin x cos x 2i that is दोनो का जो LC यह नो इन दोनो सेमे LC मिल जाएगा सेम 1 plus sin x cos x तो यहाँ आप गया sin x minus cos x और यहाँ आप गया cos x minus sin x 2i यह इसके साथ cancel यह इसके साथ cancel तो 0 यह जाएगा 0 to pi divided by 2 2i is equal to 0 i is equal to 0 तो यह हमारे पास इसका answer आप गया तो यह था हमारा question number 15 question number 16 है हमारे पास 0 to pi log of 1 plus cos x तो यह एक important question है और बहुत सारे properties को अपने अंदर कवर किये हुए तो देखते है property अपना इसके यह में that is 0 to pi log of 1 plus cos pi minus x कौंस इसके property अपना इसके 0 to a fx dx that is 0 to a f of a minus x dx तो यह property अंदर इसके अपना इसके इसको मांग मांदे 2 1 kवर 2 kवर कर देख कितना देख 2y हो देख 2y it becomes 0 to pi log of 1 plus cos x plus log of 1 minus cos x यह की integral में दो नो गो कितना कर दिया 2y that is 0 to pi log of अभी देखो log n 1 plus log n कितना देखा log n है m हमारा 1 plus cos x और n है 1 minus cos x तो a plus b a minus b कितना देखा a square minus b square यह यह आदा है 1 minus cos x और उसको लिख सकते है sin square x तो यहाँ पे आदा है sin square x dx रपीट देख log m plus log n इसको लिख सकते है n है 1 plus cos x और n है 1 minus cos x a plus b minus b a square minus b scale 1 minus cos square उसको लिख सकते है sin square अब आप देखो sin square x को लिख सकते है sin x it's square और जो पावर होती है वो जो लोग x इस तो पावर n तो यह जो n हो अग्गे चल जाते है तो यह जो 2 पावर है यहाँ पे अग्या अब यह 2 इस 2 के साथ भी cancel होते है आई हमारे पास बन गया 0 to pi log of sin x अगेन अगेन हमने इस पे property अप्लाई करती है यह वाली तो देखते हैं आई क्या हो लेगा यह जाएगा 0 to pi log of sin pi minus x dx इसको विख सकते है 0 to pi log of second quadrant positive no change log of sin x dx अब आप देखेंगे कि इस पे 3rd पे और जो 4th आभी विला है कोई change निया है property अप्लाई करने से कोई change निया है property अप्लाई करने से अगर कोई change ना आ है इसका meaning क्या हुआ इसका meaning यह हुआ कि fx limited 0 to 2 यह होते है 2 into 0 to a fx dx if f of 2a minus x f of x के इकोला जाए और यह होते है 0 if f of 2a minus x किसके इकोला जाए minus fx के इकोला जाए अब आप देखें कि कोई बरग निपड़ा इसका मतला f of 2a minus x किसके इकोल होगा fx के इकोल होगा 2a कितना होगा 2a होगा πi है 2 into πi by 2 यानिकि a की value कितनी है πi by 2 तो इसको हम क्योंकि कोई change नहीं हुआ कोई change नहीं हो तो इसको हम क्या कर सकते है 2 आगे निकालके और लिवेट का half कर देगे तो इसको हम लिख सकते है twice 0 to pi divided by 2 रहेगा pi से pi by 2 आगे विए log of sin x dx अब यह 4 गात होँ नहीं है इसको 5 नहीं अब फिर यही property वाना से एक बार फिर अप्लाई कि तो इह हो जाएगा 2 0 to pi divided by 2 log of sin pi by 2 minus x अब यह किता हो गया 0 to pi by 2 2 है वारे बास यह log of cos x dx अब जब यह साइट की चेहाँ पे cos आगे तो यहाँ से 5th और 6 अब हम क्या करते है 5th और 6 काड़ करते है एडिंग 5 और 6 5 और 6 काड़ कर दिया i और i 2 i होग इंदनों के लिखेंगे this plus this तो यहाँ से हमारे पास 2 तो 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 से cover नहीं है यह बनेगा log of sin x plus log of cos x एक integral में लिख दिया अब यह 2 के साथ 2 केंसल i अगें 0 2 log n log n log n अब यहां फोग लाने के लिए 2 से multiply और 2 से divide गया then it becomes 0 2 pi divided by 2 log of sin 2 x divided by 2 यहां से हमने क्या किया 0 2 pi divided by 2 log of sin 2 x minus log 2 यह हमने log n divided by 1 log n अब अलगलग करने से क्या विदा हो अरे पास इसको अलगलग करने से हमें अब क्या पिलिए 0 2 pi divided by 2 यह बने गया log of sin 2 x dx minus इसके लिए लग कर दिया log 2 dx 0 2 pi divided by 2 अब जब कोई यह जो इसके साथ x लग जाये गया यानिकि 0 से pi divided by 2 log 2 तो ऐसा ही इसका इंटेगर हो गया x 0 to pi by 2 इस पार्ट में फिर समस्क्राइब अब ने क्या हिया 2 x को z बूट कर दिया तो 2 dx is equal to dz और dx is equal to dz divided by 2 जब x की value 0 है तो z की value 0 जब x की value pi by 2 है तो z की value देख जब x की value pi by 2 है तो z pi by 2 रखें तो यह pi वह जाए then i becomes log sin z और dx की value dz divided by 2 का 2 बहार आ गया और limit होगी 0 से लेके pi तक limit हमारी 0 से लेके pi तक होगी minus log 2 यह pi by 2 minus 0 है then i is 1 by 2 0 to pi log of sin x dx minus यह मिल गया है pi by 2 log 2 अब आप जहान से देखें क्योंकि z में है z को हम क्या लिख सकते है z को वापिस हम x में लिख सकते हैं क्योंकि हमारे पास property है कि a to b fx dx को में लिख सकते है a to b fz dz या a to b f t d कैसे वर्जी लिख तो variable change करने से कोई फरक ने पड़ता यहां पर आप आप ओज गया भी आप इस question के अब आप इस question को देखो के 0 to pi log of sin x dx equation number 4 0 to pi log of sin x dx किसके equal है i के equal है i that is equal to 1 by 2 i minus pi by 2 log 2 तो यह इतर चला जाएगा यह 1 है i और यह 1 by 2 है 1 by 2 i that is equal to यह तितर चला गया minus pi by 2 log 2 तो i की value हो जाएगी यह हमारे पास उपरा जाएगा minus pi log 2 यह 2 के साथ 2 cancer हो जाएगा तो यह हमारे पास इसका answer आजाएगा repeat करने property अपनाईगी cos का sign वन लिए बन्लों को add किया log m plus log n का फार्वन अपनाईगी किया 1 plus cos x 1 minus cos 1 minus cos square जिसको sin square log sin square sin x का square power आगे चले जी 2 के साथ 2 cancel कर लिया अब इसके property अप्लाई की property अप्लाई की इसके कोई भरग नहीं पड़ा ऐसे ही रहा यह रहा आगा तो limit को कर दिया half और इसको double कर दिया अब फिर property अप्लाई की तो यह post बन गया side of post को add किया sin x cos x 2 से multiply 2 से divide किया यह sign to x हो गया अलग किया हमने अलग करने के बाद यह तो constant part है इसके तो हो जाएगा यहाँ पे 2 x को z put किया 2 dx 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 is equal to dz by 2 limit change की limit change करने के बाद हमारे पास यह बन गया हमने क्या किया z की जगह पे वापस x replace कर दिया यह यही था जो हमारे पास 4th मही पहुच गया हो इसके जगह पे हमने आए निख दिया और उसके corresponding solve कर दिया तो यह था हमारा question number 16 question number 17 question number 17 हमारे पास 0 to a root x divided by root x plus root a minus x तो प्लुकुल वही question है तो यह property हमने अप्राय कर दिया तो देखते हैं क्या बनेगा 0 to a root a minus x root a minus x divided by root a minus x plus root of a minus x की जगह पे क्या जाएगा a minus x यह हमारे पास 1 है then it is 0 to a root of a minus x यहां पे root of a minus x plus root of a minus यह हमारे प्लस x हो जाएगा तो यह इसके राप cancel हो जाएगा i becomes 0 to a root a minus x divided by root a minus x plus root x यहां अब देखे इनको आगे पीछे करें करेंगा इसको दोड़ा ठीकर के भी देते हैं 0 to a root of a minus x यह root x plus root a minus x यह हमारे को जाएगा यह हमारे को जाएगा यह हमारे को जाएगा root x plus root a minus x यह root x plus root a minus x 0 to a तो किया भी पुर्पी सेवोगा एक जाएगा 2i that is equal to 0 to a 1 आएगा 1 का integral x वाएगा 0 to a 2i is equal to a minus 0 then 2i is equal to a i is equal to a divided by 2 तो यह हमारे पासिस का अंसर है इसको मेरे आपको शुरू में बोला दे जब यह property apply हो रही थी उन questions में तो अंसर आना था upper limit minus lower limit divide by 2 जब property apply करके denominator same रहे denominator में होत्ती है upper limit minus lower limit divide by 2 a minus 0 a divided by 2 a by 2 तो यह था हमारा question number 17 5 next है हमारे पास 18 question यह और वही question है जो कि हमने question number 5th और 6th पर सुन किया था तो 4 function है 0 बन रहा हमारे पास यह 1 पे तो 0 to 1 mode of x minus 1 dx और 1 से 4 x minus 1 dx अब 0 से 1 की बीच की कोई भी value लेंगे तो मार्को 0.5 value तो यह negative है तो इसके आगे एक minus लगा देंगे mode attack 0 to 1 और इसकी बीच की कोई भी value रखेंगे तो यह positive रहेंगा तो इसको as it is नीर देंगे 1 से लेके 4th अब mode हरेगे simple बिल्कुल basic question हो लेया इसको इसको इन्ट कर देंगे और limit is के इनदर put कर देंगे next आँए बारे बास question number 90 थोड़ा होड़ थाइप का है बुकर है कि show that 0 to a f x g x dx that is equal to 2 into 0 to a f x dx where f x is equal to f of a minus x and g x plus 0 of a minus x is equal to 4 तो यह इसके इकवर प्रूव करते हैं हम क्या करेते हैं इसको आई माल देते हैं लेफ्ट हैं साइड माल दो या आई माल दो इसको आपकी मरजिए चाहिए लेंड देते हैं 0 to A F X G X B X यह बनाता है यह प्रोपर्टी अखाई कि हमने तो कितना हो जाएगा 0 to A F of A minus X और G of A minus X यह बनाता है यह मारे बास अब आपने को F of A minus X किसके इकवर है? F X के 0 to A इसको उमने ले दिया F X और G of A minus X किसके इकवर है? G of A minus X 4 minus G X तो इसको लिख दिया 4 minus G X अब यह होगा हमारे पास 0 to A F X इस 4 multiply कर दिया minus F X G X यह ऐसे होगा अब यह ने क्या किया? दोने इंटिग्रों अलगला कर दिया 4 F X constant ता बाहर रिखना दिया यह अलग कर दिया minus F X G X यह अलग कर दिया 0 से लेके A तर अब दो अब यह वह ने लेकर चले थी तेक्स की जगा पर I लिख दे I that is 4 0 to A F X B X minus I यह अलग कर दिया अलग कर दिया अलग कर देगे और सोल कर दिया यह था आवार कोशिण नुमर 90 कोशिण नुमर 20 और कोशिण नुमर 21 optional है देख लेके यह बर्म को भी कोशिण नुमर 20 है यह वारे पास minus 5 by 2 to 5 by 2 X Q plus X cos X plus 10 X is power 5 plus 1 dx अब आप देखो यह minus A से लेके A तक है आप इसको जान से देखे पर यह odd function है अब देखो फोस में से तो minus 12 नहीं आता लेकिन X में से minus 12 आ जाएगे जब F of minus X check करेंगे या तो Fx आए या minus Fx आए तो इस में से तो minus 12 नहीं आएगा X का minus X बढ़ जाएगा तो यह भी odd function हुगा end index में से minus 12 आ जाता है X की जगे पर minus X रखेंगे पावर 5 की रहे से minus बच जाएगा तो यह भी odd function हुगा ठीक है? तो यह तिननों ही odd function है हम क्या करते हैं? minus 5 by 2 to 5 by 2 x cube dx अलग किया minus 5 by 2 to 5 by 2 x close x अलग किया और minus 5 by 2 to 5 by 2 tangent x its power 5 अलग किया और minus 5 by 2 to 5 by 2 1 अलग किया अब यह odd function है तो इसके नाम का 0 यह भी odd, यह भी 0 यह भी odd, यह भी 0 इसके लिए 1 गेंट टीरल x होता है minus 5 by 2 to 5 by 2 it becomes, यह तो 0 है 5 by 2 upper limit minus lower limit minus plus हो जाएगा 5 by 2 और 5 by 2 तो कितना जाएगा यह पाई हो जाएगा इस कांसर आजएगा 5 क्योंकि x की देखेंगे minus x रखोगे तो वो कितना जाएगा जिरू हो जाएगा आप इतको चाहोँ अगर वैसा तो यह one marks की रखोगे क्योंकि आएगा आपके जाता पड़ा जाता तौपिक को दिखा दोगे के fx हमारा x cube है f of minus x यह हो गया minus x cube यहले के minus x cube तो f of minus x minus ओरी है fx तो कैसा कुच्चन हो गया odd हो गया इसी तरह से यह भी odd हो जाएगा और यह भी odd हो जाएगा तो यह था हमारा कौश्चन नम्बर 20 कौश्चन नम्बर 21 देखते कौश्चन नम्बर 21 है हमारे पास 0 to pi दिवाड़ बाए 2 log of 4 plus 3 sin x दिवाड़ बाए 4 plus 3 cos x तो प्रोपर्टी उस कर लेते हैं वही प्रोपर्टी 0 to a सबसे इंपोर्टेन जो हमारी प्रोपर्टी है 0 to pi दिवाड़ बाए 2 log of 4 plus 3 sin pi by 2 minus x क्या बाएगा cos x 4 plus 3 cos pi by 2 minus x क्या बाएगा sin x 1 को टुका अणदे हैं 2i एकीं ट, बाएगा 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 लेगा log of 4 plus 3 sin x x 4 plus 3 cos x plus log of 4 plus 3 cos x 4 plus 3 sin x A q n t you will make a taken 2i that is 0 to pi divided by 2 log n plus log n log m n 4 plus 3 sin x divided by 4 plus 3 cos x into 4 plus 3 cos x divided by 4 plus 3 sin x 2i that is 0 to पाई डिवाड़ड बाई 2, 1 1 का इंटिग्रल x ओवर दा दिविट 0 तू पाई बाई 2 यह पाई 2 माइस 0, तो कितना आगा पाई बाई 2, तो आई डिवाइट की पितली आजाएंगे, तू डिवाद़ बाई बाई जाएंगे तो यह कितने वर मार्क के लिए यानिके 5 मार्क्स का जो से लिए से आ जाता है और जो सबसे ज्यादा जो प्रोपर्टी इंपोर्टेंट है इसमें वो 0 to a fx dx 0 to a f of a minus x dx इससे रेकिट कोशन आ जाता है या फिर माइनस a से a fx dx इससे रेकिट है कि एक नमरा कोशन आ जाता है और कई बार मोड में कोई भी कोशन है वो आ जाता है 0 to b कुछ भी करें यहां से 0 से 5 करें तो यहां 3 कर दिया इस तरह हैंगा तो 0 से लेके 3 तक और 3 से लेके 5 तक कर लेकिए तो वेरी इंपोर्टन एक्साइज नितनी जादा प्रक्रेक्टिस करेंगे इसकी उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा थैंक्यू वेरी बच्छ